Hello everyone, Lakshay YouTube channel पर आप सभी का हार्दिक स्वागत है। I hope you all are very well. And आज हम अपने इस नए वीडियो में बात करने वाले हैं bihar special school teacher recruitment 2024 की आई हुई एक नई अपडेट के बारे में। तो अपने इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि शिक्षा मंत्री ने किया साफ कि भर्ती बीपीएससी द्वारा पूरी करवाई जाएगी और इसके अलावा आपको दिखाने वाले हैं कि सभी जिलों ने रोस्टर क्लियर कर दिया है और उसके बाद शिक्षा विभाग ने फाइनल रोस्टर जारी कर दिया है। तो कंप्लीट इन्फॉर्मेशन देखने के लिए वीडियो में अंत तक ज़रूर बने रहें और वीडियो में आगे बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें, साथ में अपने सभी साथियों के साथ शेयर भी कर दें। तो चलिए सबसे पहले शिक्षा मंत्री की बात सुन लेते हैं कि उन्होंने विशेष शिक्षक भर्ती को लेके क्या कहा है। एक पत्रकार द्वारा जब क्वेश्चन पूछा गया कि जो बिहार में स्पेशल स्कूल टीचर की भर्ती होने वाली है, जिसका पेपर फरवरी में हो चुका है और रिजल्ट भी आ चुका है, परंतु उसके आगे कोई प्रक्रिया दिखाई नहीं दे रही है, तो पत्रकार द्वारा पूछा गया कि ये भर्ती अब मेरिट के आधार पे होगी या इसका दोबारा से फिर पेपर लिया जाएगा। तो मंत्री ने क्या कहा वो सुन लेते हैं पहले।
दिव्यांग छात्रों के लिए जो आप लोगों ने स्पेशल परीक्षा ली थी, जो सात हजार से ज्यादा पद है, उसका, उसकी रिजल्ट आ चुकी है। पात्रता परीक्षा का परिणाम जुलाई में घोषित हो गया है। अब अभ्यर्थी आपसे ये जानना चाह रहे हैं, देश भर के अभ्यर्थी का ये फोन आ रहा है, आपके पास भी आ रहा होगा कि सर इसमें आप लोग क्या मेरिट लिस्ट पे नौकरी देंगे या फिर आयोग के जरिए आप लोग बहाली करेंगे? थोड़ा जवाब दिया जाए।
नहीं, आयोग, आयोग के जरिए हम लोग करेंगे। और, अ, हम लोग यहाँ पर देखिए, जो हायर एजुकेशन के लिए यूनिवर्सिटी में कमीशन है और यहाँ शिक्षकों के लिए हम लोगों ने जीपीएससी के थ्रू किया है। तो जो भी शिक्षक, अ, होंगे उसमें हम लोग वर्कआउट कर रहे हैं कि कितने की आवश्यकता है और अधियाचना कमीशन के
तो जैसा कि आप सभी ने सुना कि मंत्री जी ने क्या कहा है, और इससे आप समझ सकते हैं कि जैसे हमने अपने पहले जो वीडियो हैं उनमें भी आपको बताया हुआ है कि बीपीएससी द्वारा भर्ती पूरी करवाई जाएगी और जो रोस्टर है वो जैसा कि ज़िलों को आदेश दिया गया था कि सभी ज़िले अपने यहाँ से रोस्टर क्लियर करके शिक्षा विभाग को भेजें, तो वो काफ़ी समय पहले ही पूरा हो चुका है और उसके बाद अब बीपीएससी द्वारा दूसरा नोटिफिकेशन जारी किया जाएगा जिसमें ये दूसरे पेपर का जो नोटिस है वो देंगे और साथ ही साथ आवेदन प्रक्रिया स्टार्ट करेंगे। इसके अलावा अगर हम बात करें रोस्टर की तो वो देख लेते हैं।
तो आप यहाँ पे देख रहे हो, ये आया हुआ है बिहार लोक सेवा आयोग पटना की तरफ से, और इसमें बताया गया कि शिक्षा विभाग एवं अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति कल्याण विभाग बिहार सरकार के अंतर्गत विद्यालय अध्यापक के पदों पर नियुक्ति हेतु आयोग द्वारा दिनांक सात दो दो हज़ार चौबीस एवं तेईस दो दो हज़ार चौबीस को विज्ञापन संख्या बाईस बटे दो हज़ार चौबीस का प्रकाशन किया गया था। तो यहाँ पे C W J C number सोलह सात सौ साठ बटे दो हज़ार तेईस गौरव कुमार एवं अन्य बनाम बिहार सरकार एवं अन्य तथा संबंधित अन्य मामलों में दिनांक बीस छः दो हज़ार चौबीस को पारित आदेश के विरुद्ध बिहार सरकार द्वारा माननीय सर्वोच्च न्यायालय नई दिल्ली में एसएलपी दायर किए गए हैं। विभिन्न एसएलपी में पारित होने वाले आदेश के फलाफल से प्रभावित होने के शर्त पर पूर्व प्रवृत्त आरक्षण प्रावधान के आलोक में विवेचित पद हेतु नियुक्ति संबंधी कार्रवाई किए जाने के संदर्भ में शिक्षा विभागांतर्गत प्राथमिक विद्यालय के मूल कोटि जो वर्ग एक से पाँच तक है में कुल पच्चीस हज़ार पाँच सौ पाँच पद तथा मध्य मध्य विद्यालय वर्ग छः से आठ तक में कुल अठारह हज़ार नौ सौ तिहत्तर पदों तथा अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति कल्याण विभागांतर्गत वर्ग एक से पाँच तक कुल दो सौ दस पद तथा वर्ग छः से दस तक कुल एक सौ छब्बीस पदों की संशोधित कोटिवार विस्तृत विवरण निम्नवत है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो शिक्षा विभाग के अंतर्गत जो प्राथमिक विद्यालय के मूल कोटि वर्ग एक से पाँच तक के विद्यालय अध्यापकों के लिए कुल पच्चीस हज़ार पाँच सौ पाँच पद हैं, तो उनका यहाँ पे रोस्टर जारी कर दिया गया है। आप देख सकते हो जो कैटेगरी वाइज यहाँ पे कितने पद खाली हैं वो सभी विवरण दिया गया है। और आप देख सकते हो अनारक्षित के दिए गए हैं, ये पुरुष और महिला अलग-अलग दिए हुए हैं। तो सामान्य में, उर्दू भाषा में और बांग्ला में आप देख सकते हो कितनी कितनी पोस्ट है। उसके अलावा कैटेगरी वाइज अनारक्षित, आर्थिक रूप से कमज़ोर वर्ग, पिछड़ा वर्ग, अत्यंत पिछड़ा वर्ग, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति और पिछड़े वर्ग की महिला, तो कुल पद भी यहाँ पे बताए गए हैं। उसके बाद दिव्यांगों हेतु आरक्षित पद हैं और स्वतंत्रता सेनानी के जो अलग से पद हैं। उसके बाद आप देखोगे मध्य विद्यालय का दिया गया है, तो यहाँ पे जो कक्षा छः से आठ के विद्यालय अध्यापक के लिए अठारह हज़ार नौ सौ तिहत्तर पद हैं, तो उनका रोस्टर जारी किया गया है। यहाँ पे कोटिवार जितने भी पद हैं उनकी संख्या दी गई है, सब्जेक्ट वाइज अलग अलग और जो कैटेगरी वाइज अलग अलग बताया गया। गणित एवं विज्ञान के, सामाजिक विज्ञान, हिंदी, अंग्रेजी, संस्कृत, उर्दू अलग अलग दिए गए हैं। और उसके बाद आप देख सकते हो कैटेगरी वाइज भी यहाँ पे अलग अलग बताया गया।
फिर उसके बाद जो विद्यालय आते हैं अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति कल्याण विभाग के अंतर्गत, जो कक्षा एक से पाँच के 210 पद खाली हैं तो उनका दिया गया विवरण। और उसके बाद आप देख सकते हो छः से दस का जो 126 पद खाली हैं उनका विवरण दिया गया है। अंग्रेजी के, हिंदी, संस्कृत, विज्ञान, गणित, सामाजिक विज्ञान, शारीरिक शिक्षा, संगीत, कला और कंप्यूटर के जो पद खाली हैं उनका रोस्टर जारी किया गया। तो जैसा कि आप सभी जानते हैं कि बिहार में इस रोस्टर के कारण काफ़ी जो भर्ती प्रक्रिया है वो लेट हो रही थी। बहुत लंबे समय से भर्ती प्रक्रिया बीच में अटकी हुई है क्योंकि ये रोस्टर क्लियर नहीं हो पा रहा था। तो अब रोस्टर क्लियर हो चुका है और अब आप देखोगे कि भर्ती की जो प्रक्रिया है वो बहुत तेज़ी से आगे बढ़ेगी और बहुत जल्द आपको सभी भर्ती कंप्लीट होती दिखेंगी। और अगर हम बात करें special education टीचर की, तो उसकी भी भर्ती का आपको जो नोटिफिकेशन है बहुत जल्द देखने को मिलेगा, क्योंकि जैसे ही जो ट्री थ्री पॉइंट ओ वाली भर्ती कंप्लीट हो जाएगी, क्योंकि वो पेंडिंग है अभी, तो उसके कंप्लीट होते ही ये ट्री फोर पॉइंट ओ की भर्ती को उसका नोटिफिकेशन निकालेंगे। तो उसके साथ ही उम्मीद है कि स्पेशल स्कूल टीचर की वैकेंसीज का भी नोटिफिकेशन आपको देखने को मिलेगा। तो बहुत जल्द ट्री फोर पॉइंट ओ स्टार्ट होने वाली है और उसके साथ ही साथ special education टीचर की भी भर्ती आपको देखने को मिलेगी। तो तब तक अपनी तैयारी पे लगे रहिए। जो भी आपको जो जर्नल सब्जेक्ट लगते हैं कि जो आएगा ही आएगा पेपर में, तो उसको पढ़ते रहिए ताकि पेपर हो तो उसमें आप अच्छा स्कोर कर पाएँ। उम्मीद करते हैं कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा और अगर आप ऐसे और भी वीडियो पाना चाहते हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन का बटन ज़रूर दबाएं ताकि जब भी हम वीडियो अपलोड करें तो तुरंत आप तक नोटिफिकेशन पहुंच जाए। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, साथ में शेयर भी करें। Thank you.